संस्कृत में ओम को पॉर्णो कहा जाता है इसका अर्थ है गुंजन वैसे तो ओम सब्द नाद स्वरूप है ओम सब्द के उच्चानन मात्र से सकारात्मक उर्जा का संचार होने लगता है पर मांड में जो धनी हमेशा गुंजायमान रहती है उसी धनी को ओम कहा गया है यहाँ बाद कई बग्यानिक सोधों में सत्य परमानित हो चुकी है ओम सब्द तीन अक्ष्णों के मेल से बना है आ, ओ, और मा भगबत गीता के अनुसार आ का अर्थ है अविने अवरिभाव या उत्पन होना उ का अर्थ उठना या विकास करना मा का मतलब है मौन हो जाना या ब्रमालीन हो जाना समस ब्रमान में ओम ही धनी गुंजायमान है नासा के बैज्ञानिकों ने भी सुरी की धनी को रिकॉर्ड किया है जो अपने आप में ओम की धनी है